आज हमारा टॉपिक है क्ला-, chemistry class ninth chapter number one. Topic है हमारा Matter. Matter क्या है स्टूडेंट्स? Matter हर वो चीज़ है जो वज़न रखती हो, हैविंग मैस, हैविंग मैस, जो वज़न रखती हो और जगह घेरती हो, and occupy space, occupy space. कोई भी चीज़ जो वज़न रखती हो और जगह घेरती हो उसे हम Matter कहते हैं। अब जैसे मेरे हाथ में ये बोर्ड मार्कर है, ये Matter है, मैं खुद Matter हूँ। आपको जितनी भी चीज़ें नज़र आ रही हैं वो Matter हैं। क्यों? क्योंकि इन सारी चीज़ों के अंदर ये दो चीज़ें हैं, इनका वज़न भी है और ये जगह भी घेरती हैं, स्पेस भी ऑक्यूपाई करते हैं। तो बच्चे स्टूडेंट्स, आप गौर करें तो कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो Matter ना हो। अच्छा जी, कैसे? अब देखें, एक रेत के टुकड़े को उठाते हैं, एक छोटे से रेत के टुकड़े को उठाएं, उसको भी उठा के ऊपर लेके आए तो वो नीचे गिर जाएगा। जो चीज़ नीचे गिरती है उसका वज़न है। अगर अपने हाथ के ऊपर उस रेत के टुकड़े को रख दें तो उसका कहीं ना कहीं वो एक छोटी सी स्पेस ज़रूर सही, लेकिन वो स्पेस जो है वो ऑक्यूपाई कर रहा होता है, जगह घेर रहा होता है। इसलिए वो जो है वो एक छोटे से रेत का टुकड़ा भी Matter है। लेकिन कुछ चीज़ें हैं ऐसी जो Matter नहीं है। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसी क्या चीज़ है जो Matter नहीं है। एनर्जी की जितनी भी सूरतें हैं वो Matter नहीं है। अब एनर्जी की सूरतें मतलब बच्चे जैसे रोशनी है, रोशनी जगह तो घेरती है लेकिन इसका कोई वज़न नहीं है। हमारे ऊपर रोशनी का कोई वज़न नहीं है लेकिन जगह घेरती है। एक ज़मीन के ऊपर अगर कहीं, अब पाकिस्तान में अगर सूरज निकली हुई है तो पूरे इलाके में रोशनी है, पूरे मुल्क में रोशनी है, बल्कि पूरे एक बहुत बड़े एरिया में रोशनी है, लेकिन उसके, उसका कोई वज़न हम महसूस नहीं करते, उसका कोई वज़न है नहीं। अब एक कमरे के अंदर लाइटिंग जो है, लाइट ऑन है, अच्छा जी, अब वहाँ पे भी रोशनी है, उसने जगह पूरे कमरे के अंदर घेरी हुई है, लेकिन उसका वज़न नहीं है। तो इसलिए एनर्जी की जितनी भी सूरतें हैं वो Matter नहीं है। इस कायनात में दो चीज़ें हैं, एक Matter एक एनर्जी। अब Matter तो अभी आपको पता चल गया कि सारी चीज़ें जिनका वज़न है और जो जगह घेरती हैं वो Matter है। अब एनर्जी क्या है?
बच्चे, अब एनर्जी के ऊपर अगर आप गौर करें तो एनर्जी जो है ये Matter इसलिए नहीं है कि अगर कहीं ये जगह घेरती है तो इसका वज़न नहीं है। एनर्जी का कोई वज़न नहीं होता। जैसे आवाज़ जो है ये एनर्जी है, Matter नहीं है। आवाज़ जगह घेरती है, मैं बोल रहा हूँ कमरे के अंदर जो है आवाज़ पूरे क्लास में पहुँच जाती है, लेकिन जो है आ, आ, लेकिन आवाज़ जो है पहुँच जाती है, फैल रही है, पूरे कमरे में फैला हुआ है, लेकिन इसका कोई वज़न नहीं है। इसी तरह फोर्स लगाते हैं किसी चीज़ के ऊपर, फोर्स भी एनर्जी है, लेकिन फोर्स जो है उसका भी कोई जो है ना कोई वो जगह ऑक्यूपाई करता है, ना उसका कोई वेट है, ना कोई वज़न है। तो एनर्जी की जितनी भी सूरतें हैं वो Matter नहीं है। अच्छा जी, Chemistry में हमने ज़्यादा पढ़ना है Matter के बारे में, Matter की कंपोजिशन के बारे में, Matter किस चीज़ का बना हुआ है, और इसके अलावा Matter में होने वाली चेंजेस के बारे में पढ़ते हैं कि Matter के अंदर किस तरह से चेंजेस आती हैं, कि Matter एक हाल से दूसरे हालत में किस तरह से चेंज हो जाती है। तो हमारा जो मेन फोकस होगा Chemistry में Matter की बनावट के ऊपर और Matter के अंदर होने वाले चेंजेस के बारे में। अच्छा जी बच्चे, उसके बाद types of matter, types of matter, matter के टाइप्स किसमें। बच्चे Matter को बुनियादी तौर पर हम दो क्लासेस में तकसीम करते हैं। एक बच्चे सब्सटेंस, सब्सटेंस स्टूडेंट्स, दूसरा जो है वो है मिक्सचर। दो हालतें हैं Matter की, दो हालतें नहीं हैं, हालतें तो चार हैं, आपको पता है, लिक्विड, सॉलिड, गैस, प्लाज्मा, लेकिन इसके जो टाइप्स हैं वो दो हैं, एक सब्सटेंस है, दूसरा मिक्सचर है। अब सब्सटेंस क्या है? सब्सटेंस, सब्सटेंस स्टूडेंट्स, Matter की जो खालिस हालत होती है, जो प्योर स्टेट होती है Matter की, उसे हम सब्सटेंस कहते हैं। Pure state of matter, pure state of matter is called substance. Matter की जो प्योर स्टेट होती है उसे सब्सटेंस कहते हैं। अच्छा जी, अब जितने भी एलिमेंट्स हैं वो सब्सटेंस हैं और कंपाउंड जो है सब्सटेंस हैं। चलो मैं एग्जांपल कुछ देता हूँ, एग्जांपल्स सब्सटेंस की एग्जांपल्स। वाटर, पानी जो है ये एक सब्सटेंस है। वाटर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का बना हुआ है, ये भी सब्सटेंस है। हाइड्रोजन भी सब्सटेंस है और ऑक्सीजन भी सब्सटेंस है। कार्बन एक सब्सटेंस है, कार्बन डाइऑक्साइड एक सब्सटेंस है, सल्फ्यूरिक एसिड एक सब्सटेंस है, एच सी एल एक सब्सटेंस है। ये सारी चीज़ें जो है सब्सटेंस हैं, इसकी और भी बहुत सारी एग्जांपल्स हैं। अच्छा जी, उसके बाद देखते हैं कि मिक्सचर क्या है। मिक्सचर, बच्चे Matter की एक और दूसरी किस्म है जो कि प्योर नहीं है, इम्प्योर हालत है, impure form of matter, impure form of matter. Matter की जो नाखालिस हालत होती है is called, is called mixture. Matter की नाखालिस हालत को मिक्सचर कहा जाता है। अब मिक्सचर की बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं, जैसे बच्चे हम जो मिल्क यूज करते हैं, एग्जाम्पल्स Matter के, मिक्सचर के एग्जाम्पल्स। बच्चे मिल्क है, मिल्क एक मिक्सचर है। अच्छा जी, हम जितने भी सॉल्यूशंस बनाते हैं, जैसे हमने वो जो है sugar in water, sugar in water, sugar in water, पानी में चीनी। इसके अलावा बच्चे ब्लड, ब्लड एक मिक्सचर है, ब्लड। और इसके अलावा जो है आइसक्रीम, आइसक्रीम ये एक मिक्सचर है। और जूसेस, जूसेस जितने भी हैं वो मिक्सचर हैं। और इसके अलावा कोल्ड ड्रिंक्स जितने भी हैं वो मिक्सचर हैं, कोल्ड ड्रिंक्स। और सॉइल जो है ये मिक्सचर है। याद रखें सॉइल मिक्सचर है, लेकिन जो सैंड है वो मिक्सचर नहीं है, वो एक सब्सटेंस है और सब्सटेंस में से एक कंपाउंड है, उसका बाकायदा फार्मूला है। अच्छा जी, सॉइल मिक्सचर है, वुड लकड़ी एक मिक्सचर है, रॉक्स जो हैं ये मिक्सचर हैं। तो आज हम यहाँ पे ख़त्म करते हैं। Matter के बारे में हमने देखा था, दोबारा से रिवाइज कर दूं ज़रा। Matter क्या है? Matter जो है बच्चे ये इस तरह की, अ, जो है चीज़ है जिसका मास भी हो और जो वज़न भी रखती हो, हर वो चीज़। तो आपके इर्द गिर्द जितनी भी चीज़ें हैं वो Matter हैं। टाइप्स ऑफ Matter जो है वो दो हैं, सब्सटेंस और मिक्सचर। याद रखें ये जो liquid, solid, gas, plasma, liquid, solid, gas और प्लाज्मा, ये Matter के टाइप्स नहीं है, Matter की ये फिजिकल स्टेट है। लेकिन Matter के टाइप्स जो है वो दो हैं, फिजिकल स्टेट चार हैं, लिक्विड, सॉलिड, गैस, लेकिन Matter के जो टाइप्स हैं वो दो हैं, एक सब्सटेंस है, दूसरा मिक्सचर है। और सब्सटेंस जो है वो Matter के प्योर स्टेट को कहते हैं, जबकि मिक्सचर जो है वो इम्प्योर स्टेट को कहते हैं। इनकी एग्जांपल्स मैंने आपके सामने रखी है।